सबी दोस्तों को नमस्कार कक्षा बारवी विसे है आपका क्रशी विज्ञान और गणित के मूल तत्वुर इसका आपको मोस्ट मोस्ट प्रिशन बताऊंगा दोस्तों जो आपकी परिक्षा के लिए बहतर साबित होंगे सो प्रतिसत आपके सिलेबस पर आधरी थे यह आप याद रखेंगे ठीक है और जितने भी मैं आपको कुशन बताऊं इनको आप याद रखेंगे लिख कर याद रखेंगे कैसे भी करें लेकिन याद जरूर कर लेना दोस्तों डेली आपको मैं अनेक प्रकार के वीडियो उपलब्द करवाता हूँ आपके सब्जेक्ट से रेलेटेड आप कमेंट करके हमें बता दीजिए कि आपको किस सब्जेक्ट का वीडियो पहले चाहिए आज करसिविक ग्यान और गणित के मूलतत्व का जो वीडियो है मैं आपको बता रहा हूँ दोस्तों कक्षा बारवी मद्धिप्रदेश MP Board त्रेमासिक परिक्षा पहले हम सही वी कल्प देखेंगे सही वी कल्प देखेंगे बिना देर किये दोस्तों चुम्ब की ये बल रेखाएं तो याद रखना ओप्षन नमबर 20 का करेक्ट होगा मैं डायरेक्ट उत्तर बताऊँगा आपको बंदवक्र बनाती है चुम्ब की बल रेखाएं बंदवक्र बनाती है शराब में उपस्तित होता है तो C2H5OH ये आपको ओप्षन नमबर 20 करेक्ट करना है इसके बाद में नेक्स्ट कुश्चन आपकी स्क्रीन के सामने आ चुका है दोस्तों विशाणू किस न्यूकलिक अमलके बने होते हैं तो यहाँ पर DNA या RNA एवं प्रोटीन के बने होते हैं DNA, RNA या प्रोटीन के इसके बाद में एक वरत्ताकार मेदान की 30-140 मीटर है उसके चारों और 10 चक्कर लगाने में ते की गई दूरी कितनी होगी याद रखना 30-140 मीटर है 10 चक्कर लगा रहे हैं तो आपको दूरी कितनी होगी यह बताना है तो option number C is the correct answer 8.8 किलोमीटर इसका correct answer होगा इसके बाद में अनुवांसिक लक्षन की इकाई क्या होती है तो उत्तर में आपको याद रखना है अनुवांसिक लक्षन की इकाई जीन होती है option number C is the correct answer अब आप रिक्तिस्तान देख लीजिए दोस्तों यह किसी प्रकार का वाइरल पेपर नहीं है आपको most press ने बता रहा हूँ याद कर लीजी आप ठीके केलोरी मापी का बना होता है तो यह तांबा धातु का बना होता है यहाँ पर उत्तर आप देख सकते है किनवन एक क्रिया है तो उसमाक शेपी क्रिया है ठीके विटामिन A में विले होता है तो वसा आएगा यहाँ पर खालिस्तान में आप वसा लिखेंगे जिब्रेलिन हार्मून कवक द्वारा तियार किया जाता है यह most question ने ध्यान देना सभी most ही है वो तो sign 1125 डिगरी का मान कितना होता है तो एक बटा करनी दो ठीक इस परकार साफे से लिखेंगे अब मैं आपको सही जोड़ी बता रहा हूँ सही जोड़ी को आप अच्छे से complete करेंगे और अपनी परिक्षा में बिल्कुल अच्छे से तियार होके जाएगे अच्छे से अब subject को तियार करेंगे प्रति चुम्ब की पधार्त तो इसमें आपको याद रखना है चांदी आएगा अनु चुम्ब की पधार्त तो इसमें आपको D sodium याद रखना है ठीके मौत इसमें बॉम्बिक समोरा है आपको याद रखना है तो ये आपकी सही जोड़ी है चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करना दोस्तों क्योंकि मैं आपको कई प्रकार की latest latest update दूँगा जिसे आपको मैं यहाँ पर दे रहा हूँ क्रिस्टि विग्यानेम गणित के मूलतत्व कक्षा बारवी यह आप देख सकते हैं पूरा लिखा हुआ है आपका ठीके बिल्कुल जेन्युएन चीज मैं आपको बताऊँगा फालतु बक्वास करने का मेरा कोई भी काम नहीं होता है लक्ष बिल्कुल सटी करेता है देखिए आप सत्य असत्य मैं आपको बता रहा हूँ बर्प की गुप तुश्मा का मान 80 केलोरी ग्राम है तो यहां पर आप क्या करेंगे इसमें असत्य ठीक है इसके बाद में नेक्स्ट जो कुशन है दोस्तों इसमें आपका जो यह है एक मिट आपको अच्छे से कंप्लिट करना है बर्प की गुप तुश्मा का मान दोस्तों 80 केलोरी ग्राम है यह बिल्कुल सत्य है यूरिया अकारबनिक पदार्त है यह असत्य है ठीक है यूरिया अकारबनिक पदार्त है असत्य करेंगे मित्रों ठीक है अब मैं आपको बता रहा हूँ नेक्स्ट आप देखिए यह सत्य असत्य के सभी के उत्तर यहाँ पर दे रखें दोस्तों आप इससे भी देख सकते हैं मेच कर लेना एंजाइम जे उरासैनिक उत्प्रेरक होते हैं तो यह दोस्तों यह देखिए सत्य है आपका शे रोग वाइरस जनित रोग है यह असत्य है असत्य इसके बाद में वरत्य की सबसे बड़ी जीवा व्यास केलाती है तो यह बिल्कुल सत्य है दोस्तों उसके बाद में कॉस A प्लस B बराबर साइन A कॉस B प्लस कॉस A साइन B यह असत्य है दोस्तों तो यह असत्य आप इसमें करेंगे अब मैं आपको देखिएगा कुछ और कुशन बता देता हूँ ताकि आपकी जो परिक्षा है उसमें आपके जो यह कुशन है काम आ जाएं आप इन्हें याद कर लीजिएगा जिसमा लीजी यह कुशन मैं आपको बता रहा हूँ चुमबक के प्रमुक गुन लिखिए यह चुमबक के गुन आपको बताना है आसुत और अनासुत एलकोहलिक पेप अधार्त में कोई तीन अंतर लिखिए आसुत और अनासुत यह दो प्रकार का ठीके और बर्प के गलन की गुप दुश्मा तता पानी के वास्पन की गुप दुश्मा से क्या अभिपरा है इसको भी बताईए इसके अलावा यह कुश्यन और भी देखिएगा कुश्यन कुश्यन है इसमें दोस्तों क्योंकि एक तरक कुश्यन पेपर ही आपका ठीके पूरा निम्न लिकित में से किनी तीन खंडों को उत्तर लिखिए मानव सर्य में प्रोटिन के चार प्रमुकारी याद कर लेना जेवरसैन का महत्व याद कर लेना कुरूसी फेरी कुल के विसेश्ट लक्षन याद करेंगे और माल वेसी कुल के किनी तीन पोदों के वनस्पतिक नाम और शाधरन नाम दोनों याद कर लेना है इसके बाद शेवालेम कवक में तीन अंतर याद रखना है अब नेक्स्ट वीडियो में आपको दूसरा सब्जेक्ट में बताऊंगा कमेंट करके आप मुझे बता दीजिएगा जिस प्रकार से आपको मैंने अभी कर्शी विज्ञान और गणित के मूल तत्व का बताया है और यह दोस्तों आदर्स पृष्ण पत्र के तोर पर है आपका 2021 में दिया गया था दोस्तों यह ठीक है आपकी NCERT है ना इसी से रिलेटेड है तो आपके त्रेमार्सिक परिक्षा में इस से बहुत सारे कुशन बन सकते हैं इसलिए मैं आपको यह बता दिया है थेंक्यू ओल उफ यू